ब्रेक से पहले ये दो सेटिलाइट लाँच हुए हैं श्री रहल कोटा से कस्पिर हैं इस टक्त आप देख रहे हैं और यान अब क्लोज लूप गाइडन्स के अंतरगत है यानि अपने सेंसर्स की मदद से अपने दिशा निरधारन कर रहा है इस कड़ी में एगड़ी घटना उश्मा कबच का प्रिथकरन है भव्या नजारा पीएसलवी सी 55 का सफलतापूर्ण उत्थापन पीएसलवी सी 55 प्रमोच अकियान अपने नर्दिश्ट कक्षा की और अग्रसर दर्शको का उत्सा यान के कंपन सब हम यह मैसूस कर रहे हैं यह बहुत उत्सा वर्दक होता है यान पूरी तरह सामान्या और अपने उत्थिश्ट कक्षा की और बढ़ रहा है पहले चरंड के प्रजोलन के दोरान रॉकेट वायोगतिक यानि आरड़नमिक संराजनात्मक और नियंतरन तंतर के दिश्टी से बहुत कठिन परिस्थितियों से गुजर रहा होता है प्रस्टेश परफॉर्म स्थ नर्मल प्रीटी यानुंद तेख्व। बढ़ नप्रफ सीजव प्रेस से प्रेसend रॉकेस् का सफलतापूद अथ्टापन प्रटीट तेख्व। PSLVC 55 प्रमोच अक्यान अपने नर्दिष्ट कक्षा की और अग्रसर दर्शको का उत्सा यान के कंपन सब हम यह मैसूस कर रहे हैं यह बहुत उत्सा वर्दक होता है यान पुरी तरह सामान्य और अपने उत्दिष्ट कक्षा की और बढ़ रहा है पहले चरंड के प्रजोलन के दोरान रोकेट वायोगतिक यानि आरड़नमिक संराजनात्मक और नियंतरन सा यान के कंपन सब हम यह मैसूस कर रहे हैं यह बहुत उत्सा वर्दक होता है यान पुरी तरह सामान्य और अपने उत्दिष्ट कक्षा की और बढ़ रहा है पहले चरंड के प्रजोलन के दोरान रोकेट वायोगतिक यानि आरड़नमिक संराजनात्मक और नियंतरन तंतर के दिष्टी से बहुत कठिन परिस्थीतियों से गुजर रहा होता है यान के कंपन सब हम यह मैसूस कर रहे हैं यह बहुत उट्सावर्दक होता है यान पुरी तरह सामान्य और अपने उत्दिष्ट कक्षा की और बढ़ रहा है पासथे गिल पोट्रेडि आपने पोट्रेड़ें प्रीटो ट्रागिंग